नमस्ते। तो आज की वीडियो आप देखना शुरू करें और बाद में वो कमेंट करें कि हमारा टाइम वेस्ट हुआ। उससे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि आज की वीडियो में कोई एंटरटेनमेंट नहीं है, कोई शादी का प्रोग्राम नहीं है, गीतों का प्रोग्राम नहीं है। आज की वीडियो केवल उन लोगों के लिए है जो जानवरों से प्यार करते हैं, जानवरों के प्रति जिनके अंदर इंसानियत है, भावनाएं हैं, केवल उन लोगों के लिए ये वीडियो है। कहते हैं मन भारी हो तो रो लेना चाहिए, रोने से मन हल्का हो जाता है, लेकिन कभी-कभी रोने से भी मन हल्का नहीं होता। रो रा के <laughs> बात करके ऐसे लगता है जैसे मन में बहुत कुछ है जिसका कुछ हल होना चाहिए। रोना क्यों आता है? <laughs> जब मन दुखता है, किसी की कोई बात कड़वी लगती है, किसी का व्यवहार अच्छा नहीं होता। इसके अलावा जब हम दुखी होते हैं, परेशान होते हैं, लेकिन सामने वाले बंदे को कुछ नहीं कह पाते तो रोना आता है। और कभी-कभी हम ऐसी जगह पे होते हैं जहाँ हम रो भी नहीं पाते, तो हमें एंजाइटी फ़ील होती है, एक अजीब सी बेचैनी, घबराहट। उस रोने को कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल होता है और सबसे बड़ी दिक्कत होती है वो, क्योंकि उस रोने को जब कंट्रोल करते हैं ना तो बहुत सारी परेशानियाँ, फिज़िकल पेन जो होता है ना अंदर से, मेंटली डिस्टरबेंस तो है ही है, कोई ना कोई बीमारी हम अंदर से क्रिएट कर लेते हैं। जब हम किसी से कोई उम्मीद रखते हैं और वो उम्मीद पूरी ना होने पर हमें दुख होता है और उस दुख की वजह से फिर हम रोते हैं। तो इंसानों से तो ये सबक मिला मुझे कि किसी से कोई उम्मीद मत रखो, <laughs> चाहे कोई कितना ही प्यारा क्यों ना हो। लेकिन अभी जो पेन है ना मुझे <laughs> वो मैंने खुद लिया है, उसे हम एंडलेस पेन कह सकते हैं, जिसका कोई इलाज नहीं है। जानवरों से प्यार जो शुरू किया है ना <laughs> उसमें जो दुख होता है ना उसे हम किसी के साथ बांट भी नहीं सकते, क्योंकि हर कोई उस दुख को समझ नहीं सकता। भगवान ने ये सारी चीज़ें हर किसी को नहीं दी। मुझे ऐसा लगता है कुछ सेलेक्टेड लोग हैं जिनके पास ये क्वालिटी होती है कि जानवरों <laughs> से जो हमें प्यार या फिर उनके जाने से जो अगर हम किसी को बताते भी हैं ना तो वो सामने वाला बस ऐसे ही <laughs> अरे क्या हुआ फिर, कुछ नहीं, ठीक है। कितनी आसानी से लोग कह देते हैं ना कि <laughs> गाय मर गई, भैंस मर गई, ठीक है। <laughs> गाय का जो बादशाह बादशाही बछड़ा जो होते हैं वो मर जाता है, आसानी से उसे उठा के फेंक देते हैं।
एक बार भी उस गाय की तरफ नहीं देखते और ये नहीं सोचते कि उस गाय के ऊपर क्या बीत रही होगी। थोड़ा सा भी हिसाब नहीं लगाते, थोड़ा सा भी, कि जब इंसान का बच्चा <laughs> अलग हो जाता है, दुनिया से चला जाता है, तो उसकी माँ को कितनी तकलीफ़ होती है, होती है ना उस तकलीफ। और उस तकलीफ़ को हम इंसान बहुत आसानी से <laughs> समझ लेते हैं, ना भी समझे तो समझने का दिखावा करते हैं। सहानुभूति के झूठे सच्चे आंसू बहाए जाते हैं, शब्द बोले जाते हैं, लेकिन हाँ कुछ ना कुछ तो हम करते ही हैं ना। तो फिर जब किसी जानवर का बच्चा मर जाता है तो उसके प्रति वो सारी भावनाएं हमारे अंदर से क्यों नहीं निकलती? कैसे हम चुपचाप गाय की बाछी मर गई तो ठीक है, बाछी को उठा के ले गए, गाय को वही अकेला छोड़ दिया, क्यों भाई? वो भी तो सहानुभूति के हकदार है ना। जो भी भावनाएं हम इंसानों में होती है ना, वही इन जानवरों में होती है। उसका भी बच्चा छीना है तो जो एक इंसान, जो मतलब माँ की ममता होती है, जितनी तकलीफ़ एक माँ को होती है या घर वालों को होती है, ठीक उसी तरह से उस गाय को या किसी भी जानवर का लगा लो आप, उसको भी तकलीफ़ होती है। तो कम से कम हम इंसान होने के नाते इतना तो कर सकते हैं ना कि जाके उसे प्यार से सहलाएं, उसे अकेला ना छोड़ें, उसके दर्द में शामिल हों हम। क्योंकि जानवर चाहे कुछ भी बोलते नहीं हैं, लेकिन वो सारी चीज़ें समझते हैं। वो आपके सहानुभूति के शब्दों को भी समझेंगे, आप प्यार से जो थपकी देंगे उसे भी समझेंगे, आपके प्यार को अच्छे से समझेंगे और उन्हें दिलासा भी मिलेगी। तो इतना तो कर सकते हैं ना। आप लोगों को पता है इंसानों के और जानवरों के प्यार में क्या डिफरेंस होता है कि जब इंसान किसी से प्यार करता है और फिर <laughs> उससे अलग हो जाता है, या ये लगा लो दुनिया से चला जाता है, या किसी भी कारण से दोनों अलग हो जाते हैं, तो इंसानों में तो होता है कि धीरे धीरे उनकी लाइफ ट्रैक पे आ जाती है, अपने आप को एडजस्ट करना सीख लेते हैं। लेकिन यदि हमने कोई कुत्ता पाला है, उसे बेशुमार प्यार दिया है और अचानक से हम उसे किसी दूसरी जगह छोड़ आए, तो ठीक है वो अपनी लाइफ जिएगा जैसे तैसे करके, लेकिन उसके माइंड में पता है पूरी तरह से फिक्स हो जाता है और वो सोचता रहता है कि मुझे क्यों छोड़ा गया, मुझे तो इतना प्यार मिला था, मेरे बिना उनका जीना मुश्किल था और अचानक से मुझे ऐसे छोड़ दिया। वो जिएगा लेकिन उसको वो ज़िंदगी नहीं कह सकते हम। ये लगा लो मर मर के जीना, और आखिरी सांस तक वो इंतज़ार करेगा अपने मालिक का। आज मैं ये सारी बातें ऐसे बस व्यूज़ पाने के लिए, लाइक पाने के लिए नहीं कह रही हूँ, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, <laughs> इसलिए बस सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। आज <laughs> आप लोगों ने देखा होगा मैंने एक बाछी का नाम राधा रखा था कुछ दिन पहले ही, और आज उसकी डेथ हो गई।
तो मैं गई थी राधा की माँ के पास, <laughs> जो गाय है वहाँ गई थी और मैंने खुद उस गाय की आँखों में पानी देखा था। उसके दर्द को मैंने बहुत ही नज़दीक से महसूस किया, उसे प्यार किया, थपथपाया, <laughs> मन मन में उससे बातें की और ऐसा लग रहा था जैसे वो सब कुछ समझ रही है। ठीक इसी तरह से जब काली ने पिछली बार बच्चे दिए थे ना, तो उसके बच्चे छोटे थे और जिनके प्लॉट में बच्चे दिए थे उन लोगों ने उन्हें बाहर फेंक दिया था। एक बच्चा तो दूसरे दिन ही मर गया था और दूसरा बच्चा कुछ दिनों बाद मर गया था। तो जिस दिन काली के बच्चों की डेथ हुई थी तो मैं खाना लेके गई थी और काली ने बिल्कुल खाने को टच तक नहीं किया। तो इससे पता चलता है कि जो दर्द, जो तकलीफ़ हमें होती है ना, वही जानवरों को भी होती है। मैं सिर्फ आप लोगों से इतना कहना चाहती हूँ कि ज़रूरी नहीं है आप हर जानवर से प्यार करें या उसे अपने घर में पालतू बना के रखें, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जानवर को पाल तो लेते हैं लेकिन उसे चेन से बांध के रखते हैं। आप सोच के देखिए, अगर आपको थोड़ी देर एक चेयर पे स्ट्रेट बैठने के लिए बोला जाए तो कितनी देर बैठ सकते हैं आप? नहीं बैठ पाएंगे। तो उस जानवर से हम कैसे उम्मीद कर सकते हैं? उसकी हालत का अंदाज़ा हम क्यों नहीं लगाते? पालतू लाए हो तो उसे फैमिली मेम्बर बना के रखो ना, या फिर मत पालो, उसकी आज़ादी उसे दे दो, जाने दो उसे, अपनी मर्ज़ी से घूमने दो। अभी कल परसों ही मैंने देखा कि हमारे पड़ोस में जानवर मतलब जो <laughs> गाय भैंस वगैरह रखते हैं, लेकिन सारे गाय भैंस जो दूध देते थे वो तो सारे अंदर बांध दिए। एक बादशाह <laughs> जो किसी काम का नहीं है बेचारा, वो कड़ी धूप में बाहर खड़ा हुआ। क्यों भाई, उसने क्या बिगाड़ा आप लोगों का? एक तो उसकी माँ उससे छीन ली आप लोगों ने, उसके हिस्से का जो दूध है वो आप लोग पीते हो। <laughs> इस पर भी आपको तरस नहीं आया कि कड़ी धूप में उस बेचारे को अकेला छोड़ रखा है। आप कुछ सेकंड इस तेज़ धूप में खड़े होके देखिए, बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। तो ठीक है, <laughs> उसकी माँ छीन ली, उसका दूध छीन लिया, कम से कम उसे छाया तो दे दो यार। धूप से हटा के उसे छाया में बांध दो। नहीं बांध सकते तो उसे खुला छोड़ दो ताकि वो अपनी मर्जी से कहीं भी जा सके, छाया में खड़ा हो उसके, इतना तो कर सकते हैं ना हम। इसी तरह से कोई डॉगी अगर गर्मी की वजह से नाली में बैठ गया है तो उसे पत्थर तो मत मारो ना। होना तो ये चाहिए कि आप उसके लिए पानी रखें ताकि वो आराम से पानी पी ले। तो पत्थर मार के भी क्यों भगाते हो? पहले सुना था, सुना था क्या, मैंने देखा भी था <laughs> मैं छः साल जब छोटी थी तो नानी के यहाँ रही थी और नानी के यहाँ हमेशा देखा था, पहली रोटी गाय की बनती थी और जो आखिर की रोटी होती थी वो कुत्ते के लिए होती थी। और हर घर के बाहर कुत्ते के पानी पीने के लिए एक बाउल रखा होता था और हर घर में रोटी पक्का बनती बनती थी। जहाँ तक मुझे याद है अड़ोस पड़ोस में हर जगह मतलब कुत्ते की रोटी स्पेशली देने आते थे डॉग को बुला के। पता है क्या ऐसे संबोधन देते थे, तुले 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 तुले। मुझे अच्छे से याद है ये चीज़ तो। और अगर लस्सी वगैरह बच गई है तो उस बाउल में डाल दी जाती थी उस पानी के अंदर ताकि वो आराम से पी लें। और आपको पता है एक <laughs> इन डॉग्स की आदत होती है, यदि आप एक लीटर पानी में दो चम्मच दूध मिला के उसे वाइट थोड़ा थोड़ा वाइट बना देंगे ना, वाइटिश लुक दे देंगे तो उसे वो इतना चाव से पी लेंगे और ऊपर से आपके प्रति ग्रेटिट्यूड रखेंगे, पूरी तरह से आपके प्रति वफादार हो जाएँगे। तो देखिए हमने तो उन्हें कुछ नहीं दिया, बचा कुचा झूठा दूध ही दे दो बेशक से थोड़ा सा, मैं बता रही हूँ ना, एक लीटर में दो चम्मच दूध भी मिला दोगे तो भी मतलब पी लेंगे। तो कुछ नहीं दिया हमने तो उसे, और हमारी गली की फ्री में एक तरह से चौकीदारी करता है। कितने क्राइम्स होते हैं जो इन कुत्तों की वजह से होने से रुक जाते हैं, लेकिन कोई भी इस चीज़ को समझने को तैयार नहीं है। <laughs> ऊपर से बस बेचारों को बैठे बिठाए यूँ ही डंडे पड़ते हैं। और गांव के लोग तो मुझे कुछ ज़्यादा ही जागरूक लगते हैं। जिनके घर में गाय भैंस नहीं है, लस्सी मांग के लाते हैं, शाम तक रखी रहेगी, नहीं पी जाएगी और रात को फिर नाली में डाल देते हैं। अरे भाई, क्या आप लोगों में इतना भी दिमाग नहीं है? नहीं पी रहे तो घर के बाहर बाउल रखो एक मिट्टी का, या आपका पुराना बेकार बर्तन पड़ा है उसके अंदर डाल दो ना, ताकि इन बेजुबानों के पेट में तो जाए। ऐसे जिनके घर में गाय भैंस है उनके घर में लस्सी बची रहती है, उनको मैंने नाली में बहाते हुए देखा है खुद अपनी आंखों से। और उस बंदे को या बंदी को कुछ भी लगा लो, उनको मैंने कहा भी कि इन बेजुबानों को दे दो, तो कहते नहीं पीते। क्यों नहीं पीते? <laughs> आराम से पीते हैं, देख के तो देखो तुम। महाभारत तो पढ़ी होगी ना आप लोगों ने कि जब सारे पांडव स्वर्ग के लिए जाने लगे तो सारे लुढ़क गए थे रास्ते में, सिवाय एक के युधिष्ठिर और एक कुत्ते के। युधिष्ठिर और कुत्ता जब स्वर्ग के दरवाजे पर पहुंचे तो वहां पर देवदूतों ने कहा कि कुत्ते को एंट्री नहीं मिलेगी। तो युधिष्ठिर ने विनम्रता से कहा था, यदि इस कुत्ते को अंदर आने की आज्ञा नहीं मिलेगी तो मुझे भी स्वर्ग की कोई इच्छा नहीं है। इसी तरह से पशुपतिनाथ हो या देवों के देव महादेव हो, महाकाल हो, माता रानी हो, कृष्ण कन्हैया हो, सभी एक संदेश देते हैं कि जानवरों से हमें प्यार करना चाहिए। तो बातें तो बहुत हो गई, और कहते हैं किसी के अंदर प्यार, ममता, स्नेह, ये सारी चीज़ें हैं ना, जगाई नहीं जाती, वो अपने आप जाग जाती है बस। तो उम्मीद करूँगी कि आप लोगों के अंदर भी वो इंसानियत, वो प्रेम की भावना जागे इन जानवरों के प्रति। और गर्मियाँ बहुत आने वाली हैं तो पशु पक्षियों के लिए पानी और खाना ज़रूर रखें।
ज़्यादा ये नहीं चाहते कि ताज़ा खाना खाएँगे ये, बासी खा लेंगे, लेकिन सूखी रोटी जो आप डालते हो ना, उसकी बजाय थोड़ा सा किसी चीज़ में डिप कर दें, लस्सी में डिप कर दें या हल्का सा दूध लगा दें तो वो आराम से खा पाएँगे। बस इतनी सी रिक्वेस्ट आप लोगों के पास, क्योंकि गाँव में मैंने यहाँ बहुत देखा है सूखी रोटियाँ ऐसे पड़ी रहती हैं, ढेर लगा रहता है, लेकिन बेचारे कुत्ते चबा नहीं पाते। किसी को बहुत ज़्यादा भूख लगती है ना तो ही शायद वो उनको खाता है, वरना वो वैसे ही वेस्ट जाती है। तो अनाज का अपमान करने से अच्छा है उसे सही सदुपयोग में लाया जाए।